नमस्कार, हिंदी आचार्य में आपका स्वागत है बच्चों। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्रिप्स मिशन के बारे में। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं। मार्च 1942 में स्टैफर्ड क्रिप्स हेड करते हैं एक मिशन को। भारत में इस मिशन को सेंड किया जाता है। किस चीज़ के लिए? ताकि जो द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा है उसमें भारतीयों की सपोर्ट मिल सके। क्योंकि देखो बच्चों, द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो गया, उसमें भारत की सहभागिता अंग्रेजों ने डिक्लेयर कर दी। बिना भारत के किसी लीडर से, भारतीयों से पूछे बिना अंग्रेजों ने भारतीयों की सहभागिता डिक्लेयर कर दी। इस चीज का बहुत विरोध हुआ। तो फिर क्रिप्स मिशन भेजा जाता है, उसमें अंग्रेज चाहते हैं कि भारतीय भी सपोर्ट करें द्वितीय विश्व युद्ध की। क्यों? क्योंकि सबसे बड़ा खतरा मंडरा रहा था जापानियों का आक्रमण करेंगे जापानी भारत पे, और ये दिखाई दे रहा था उनको कि भाई भारत की, भारतीयों के लो, भारत के लोगों की सपोर्ट इस समय पे बहुत ज्यादा जरूरी है, अगर सच में जापानियों ने आक्रमण भारत पर कर दिया तो। और दूसरा, जो अंग्रेजों के साथ में जो देश थे जो लड़ रहे थे अंग्रेजों की तरफ से, जैसे कि यूएसएसआर है, यूएस है, चाइना है, वो भी यही चाहते थे कि इंडियंस की सपोर्ट हमें द्वितीय विश्व युद्ध में मिले। इस वजह से इंग्लैंड की सरकार चाहती है कि भारतीयों की सपोर्ट हमें मिले, इसलिए वो क्रिप्स मिशन को भेजते हैं 1942 में मार्च में। इसमें इसके प्रपोजल्स क्या-क्या थे? एक all Indian union with dominion status हम दे देंगे और ये बना दिया जाएगा, और इसमें इसकी डिसीजन होगा कि कॉमनवेल्थ के साथ में किस तरह से इसको रिलेशन रखने हैं अपने। दूसरा, द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो जाने के बाद एक संविधान सभा बनाई जाएगी जो कि एक नया संविधान बनाएगी और गवर्नमेंट एक्सेप्ट कर लेगी नया संविधान। जब उसके बाद फिर जो भी प्रोविंस है जो कि यूनियन को ज्वाइन नहीं करना चाहती है वो अपना एक अलग से संविधान बना सकेगी, और जो नया संविधान होगा उसको जो संविधान में बनाने वाली जो संविधान सभा होगी और ब्रिटिश, उन दोनों के बीच में एक ट्रांसफर ऑफ पावर होगा और इसमें माइनॉरिटीज के भी अधिकारों का ध्यान रखा जाएगा। और फिर जब तक ये नहीं होता, संविधान सभा अपना संविधान नहीं बना लेती, उस समय तक भारत का जो डोमिनियन है उसका जो डिफेंस है वो ब्रिटिश के पास ही तब तक रहेगा। तो इस तरह से जो संविधान बनाने का जो मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है वो केवल और केवल इंडिया के लोगों के ही हाथ में रहेगा। जैसे कि ऑगस्ट ऑफर इससे पहले दिया गया था ना, उसमें ऑगस्ट ऑफर में वाइसरॉय लिनलिथगो कहता है कि हाँ आपकी जो संविधान सभा होगी उसमें ज्यादातर इंडियंस होंगे, लेकिन अब अब सारे ही इंडियंस होंगे इस क्रिप्स मिशन में हम देखते हैं। दूसरा एक अवेलेबल ये भी था कि भाई एक आप अलग से संविधान बना सकेंगे। इसका क्या मतलब था? अलग से कोई भी स्टेट जो कि भारत में नहीं रहना चाहती वो अपना एक अलग संविधान बनाएगी, इस बात का क्या मतलब है? इसका बात का यही मतलब है कि भाई हम भारत का बंटवारा करने के लिए सहमत हैं। ये ब्लू ब्लू प्रिंट है इंडिया के पार्टीशन का। तीसरा, फ्री इंडिया कॉमनवेल्थ में से कभी भी निकल सकता है।
चौथा, इंडियंस जो हैं वो लार्ज स्केल इंटरिम पीरियड के अंदर उसमें एडमिनिस्ट्रेशन में अलाउ किए जाएँगे। क्रिप्स मिशन बहुत बुरा नहीं है, लेकिन ये फिर भी फेल हो जाता है। क्यों फेल हो जाता है? क्योंकि घूम फिर कर इसने बात कर दी कि भाई डोमिनियन स्टेटस देंगे। ये डोमिनियन स्टेटस की डिमांड तो बहुत पुरानी हो चुकी थी, हम बात कर रहे हैं 1942 की। इस समय पर भी अंग्रेज़ अभी भी, जब हमने पूर्ण स्वराज का रेजोल्यूशन पास कर दिया 1930 में, उसके बाद हम 1942 में हम कहीं अब फिर से डोमिनियन स्टेटस की बात दोबारा एक्सेप्ट नहीं करने वाले थे। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस ने तो ये पहले ही रिजेक्ट कर दिया था डोमिनियन स्टेटस वाली बात। दूसरा, प्रिंसली स्टेट्स की जो उनको नॉमिनीज होंगी वो रिप्रेजेंट करेंगे, इलेक्टिव रिप्रेजेंटेटिव, यानी कि वो केवल रजवाड़े हैं तो वो रजवाड़ों की भी अपनी मर्जी हो गई हो जाएगी फिर इससे तो। दूसरा, प्रोविंसेस जा सकती हैं, अपना अलग संविधान बना सकती हैं, ये तो फिर राष्ट्रीय एकता के लिए बहुत ही ख़तरनाक चीज़ हो जाती है, तो ये भी इसीलिए कांग्रेस ने इसको एक्सेप्ट नहीं किया। और इमीडिएट ट्रांसफ़र ऑफ पावर के लिए कोई इसमें कोई प्लान नहीं था, ये भी एक बहुत बड़ा कारण था इसको रिजेक्ट करने का। मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग ने भी इसको रिजेक्ट किया, लेकिन उनका कारण क्या था? उनका कारण ये था कि भाई हम एक सिंगल यूनियन के बीच में नहीं रहना चाहते। दूसरा, उनको लगा कि ये जो सारी जो प्रपोजल्स हैं इसमें सेल्फ डिटर्मिनेशन का जो मुस्लिम्स का राइट है वो उनको नहीं मिल रहा है। इसके बाद हम देखते हैं हिंदू महासभा है, वो भी इसको क्रिटिसाइज़ करती है। क्यों? क्योंकि जो स्टेट्स अलग हो सकती हैं, अपना अलग संविधान बना सकती हैं, इस चीज़ के लिए हिंदू महासभा इस चीज़ को रिजेक्ट करती है। डिप्रेस क्लासेस भी इसको पसंद नहीं करती हैं। और क्यों नहीं करती? क्योंकि उनको लगता है कि जो हाई कास्ट हिंदूज़ हैं ना, वो उनके भरोसे पर हमें छोड़कर जा रहे हैं अंग्रेज़, तो हम ये नहीं पसंद करेंगे। और सिक्स ने भी इस चीज़ को ऑब्जेक्ट किया क्योंकि एक तरफ पार्टीशन अगर हो जाता है तो उससे क्या होगा कि पंजाब का बंटवारा हो जाता है, हो जाएगा। तो अब इस तरह से देखते हैं कि किस तरह से अंग्रेज़ भारत को आज़ादी देंगे। डोमिनियन स्टेटस में भी ये भी ठीक तरह से डिफाइन नहीं किया गया था। तो फिर 60 परसेंट ऑफ द मेजॉरिटी का डिसीजन इसमें होने वाला था, वो भी एडल्ट मेंबर्स की प्लेबिसाइट से। तो फिर ये जो हिंदूज़ हैं, ये जो स्कीम है, ये हिंदूज़ पंजाब और बंगाल के हिंदूज़ जो हैं उनके खिलाफ जाती है। दूसरा, वाइसरॉय की जो वीटो है, वाइसरॉय को वीटो मिल जाती है इसमें, वो भी ख़त्म कर देती है इस आगे वाले वाले सवाल को। और गांधी जी इस मिशन को क्या कहते हैं? गांधी जी बोलते हैं कि ये तो भाई पोस्ट डेटेड चेक है। जो क्रिप्स वापस चला जाता है किस तरह से? Leaving behind frustrated Indian people. तो यानी कि अंग्रेज़ों की तरफ से एक मिशन आता है जिसमें उन्होंने ये विचार दिए, इस विचार को लगभग सभी पार्टीज़ ने रिजेक्ट किया, तो फिर ये मिशन भी फेल हो जाता है।